हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस आप लोगों ने ज़रूर देखे होंगे। कोई भी वीडियो अगर मिस हुआ होगा तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ज़रूर उसको कवर कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and FREE STOCK MARKETCLASSES को भी फॉलो कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग वापस कुछ स्टॉक्स को देखने वाले जो कि हम कह सकते हैं कल के दिन ज़्यादा फोकस में रहेंगे। कुछ स्टॉक्स ऐसे रहेंगे जहाँ पे तेज़ी के चांसेस बनेंगे, वहीं पे कुछ स्टॉक ऐसे जो कि ज़ोरदार गिरावट भी यहाँ पे दिखा सकते हैं, राइट। हालांकि ये कोई गारंटी नहीं होती क्योंकि नंबरिंग के हिसाब से अगर हम लोग बात करें वो नंबर लॉन्ग टर्म में अच्छा रोल प्ले कर लेते हैं। नंबर अच्छा होना इसका अर्थ ये नहीं होता है कि इमीडिएटली आप जाके बाय करो, क्योंकि कंसिस्टेंसी भी मैटर करती है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंपनी के नंबर लगातार यहाँ पे ख़राब है, ख़राब है, ख़राब है। आप देख सकते हैं कैसे चार्ट पैटर्न नीचे एंड एक बार अच्छे आ गए तो आप जाके बाय कर लो तो बुरी तरीके से फंसोगे। तो एक एक कंपनी देख लेते हैं कि यहाँ पे कौन से कंपनी के नंबर अच्छे हैं एंड कौन से कंपनी के नंबर ख़राब आ चुके हैं। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे बात करूँ न्यू दिल्ली टेलीविज़न लिमिटेड, जिसको आप लोग बहुत ही, अ, शॉर्ट फॉर्म से अच्छी तरीके से जानते होंगे, एनडीटीवी। यस दोस्तों, एनडीटीवी के नंबर्स यहाँ पे आ चुके हैं एंड नंबर कंपनी की अगर मैं बात करूँ बहुत ही शानदार नंबर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुके हैं। सो डेफिनेटली कल एनडीटीवी फोकस में यहाँ पे रह सकता है, यहाँ पे पॉजिटिविटी के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। आज के दिन की बात करें तो ऑलरेडी यहाँ पे हम लोग को अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल चुकी है, चार साढ़े चार परसेंट ये भाग चुका है। सो क्या कल ये भी भागेगा? तो इसके ऊपर आप लोगों ने ज़रूर फोकस यहाँ पे बनाए रखना है। क्या ये इन्वेस्टमेंट करने के लिए ठीक है? तो आपको पता है सेवन पैरामीटर्स में आप ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। कोई भी अगर आपको बोले कि ये शेयर में निवेश करो, एटलीस्ट आप लोगों ने वो सेवन पैरामीटर्स फॉलो करने चाहिए। मैं अगेन कहना चाहूँगा वो सेवन पैरामीटर्स कोई ऐसी बात नहीं है कि फिक्स रूल है करके। बहुत सारे लोग पूछते हैं सर कुछ कंपनीज के प्रमोटर फिफ्टी परसेंट के नीचे है, ऐसी कोई बात नहीं कि वो कंपनी ख़राब हो गई करके, या फिर किसी कंपनी के ऊपर कर्जा होना मतलब वो ख़राब हो गई, वो बात की बात है। बट एटलीस्ट अगर आप बिगिनर एक हो तो वो सेवन पैरामीटर्स आपके पोर्टफोलियो में कोई ख़राब शेयर जाने नहीं देगा, राइट। सो वो चीज़ें आप लोगों ने ज़रूर चेक करनी है। सो इस स्टॉक की भी अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई मतलब इन्वेस्टमेंट के लिए हमारे रडार के ऊपर तो होना ही नहीं चाहिए। एक ज़माने में पाँच सौ के आसपास हुआ करता था, आज पूरी तरीके से हम कह सकते हैं मतलब अस्सी परसेंट ये टूट चुका है। तो ये ट्रेडर्स के लिए ठीक है, वो इसका इस्तेमाल करते रहेंगे, जंप आएगी तब पकड़ लेंगे, बाद में शॉर्ट सेलिंग करते रहेंगे। इन्वेस्टमेंट के लिए ये तो स्टॉक मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, बट येस कल के दिन यहाँ पे पॉजिटिविटी के चांसेस ज़्यादा रह सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जेके लक्ष्मी सीमेंट। यस, बहुत ही पॉपुलर नाम है, बहुत ही पॉपुलर स्टॉक है। साढ़े चार सौ का स्टॉक है एंड रिजल्ट के पहले ये स्टॉक लगभग साढ़े चार परसेंट से ज़्यादा तेज़ था। तो क्या ये कल भागेगा? क्योंकि ऑलरेडी तेज़ी देखने को मिली है। क्योंकि मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे रिजल्ट के हिसाब से कल कंपनी में तेज़ी बरकरार रहनी चाहिए। बहुत ही अफलातून रिजल्ट यहाँ पे आ चुके हैं एंड कंपनी कैसी परफॉर्मेंस दे रही है, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न तो आप देख सकते हो ओके ओके है, राइट, एकदम सॉलिड नहीं है। आप देख सकते हैं सीमेंट इंडस्ट्री में अगर देखा जाए तो अल्ट्राटेक सीमेंट ये मेरा one of my favourite stock आप बोल सकते हो, जो कि स्लो चलता है। एंड उसके बाद अगर आप चाहो तो कुछ और भी है, डालमिया भारत भी है, देन अगर हम लोग बात करें एसीसी भी है, राइट। बट ये वाला स्टॉक आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, वॉलेटिलिटी बहुत है, एंड इन्वेस्टमेंट के हिसाब से उस लेवल के रिटर्न्स मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकते हैं। बट इतना तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि जेके लक्ष्मी सीमेंट बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस यहाँ पे दे चुका है, तो कल इस स्टॉक के भी पॉजिटिव रहने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे, तो इसको भी आप लोग नोट करके यहाँ पे आगे बढ़ सकते हो। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर, कॉस्मो फिल्म की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, यस दोस्तों कॉस्मो फिल्म लिमिटेड यहाँ पे आठ सौ रुपये का स्टॉक है। यहाँ पे भी रिजल्ट के पहले ऑलरेडी तेज़ी है, four point eight seven percent की तेज़ी। सो, यहाँ पे भी ये तेज़ी बरकरार रहने के चांसेस ज़्यादा है, राइट। अब बहुत सारे लोग इस वीडियो को देख के इंट्राडे कर सकते हैं, तो अगेन कहना चाहूँगा इंट्राडे करोगे फायदा हो गया तो ठीक है, नुकसान हो गया तो वो आपका ही होने वाला है। मैं कभी इंट्राडे को प्रमोट नहीं करता हूँ। यहाँ पे अगर आप कोई चीज़ करना चाहते हो तो इन्वेस्टमेंट ये सबसे बेस्ट एंड सेफ चीज़ होती है, जिससे एक्चुअल में आप लोगों के लाइफस्टाइल में कोई चेंज हो सकता है, राइट। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं आठ सौ रुपये का स्टॉक है। एक बार चेक कर लेते हैं ये कंपनी कैसे, तो हम कह सकते हैं येस ये कंपनी बहुत अच्छा कारोबार यहाँ पे कर रही है। जंप भी यहाँ पे मतलब एटलीस्ट सेवन पैरामीटर्स में से जो पहला पैरामीटर है वो ही आप लोगों को पता है कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है क्रैक करने से रिलेटेड। इसके बाद अभी आप लोगों ने बाकी चीज़ें चेक करनी चाहिए कि इसकी बैलेंस शीट कैसे है, मैनेजमेंट कैसे, कंपनी करती क्या है, बिजनेस मॉडल क्या है, वही पता नहीं होता है बहुत सारे लोगों को, बस पैसा लगा के छोड़ देते हैं, राइट। सो ये चीज़ें आप लोगों ने ज़रूर चेक करनी चाहिए। वॉलेटिलिटी भी आप देख सकते हैं, कंपनी का बीच में ज़बरदस्त गिरावट था बट कमबैक भी सॉलिड है। सो ज़रूर आप इस कंपनी और फोकस रख सकते हो क्योंकि ये कंपनी ने नंबर भी बहुत ही शानदार आउटस्टैंडिंग नंबर दिखाए, तो चांसेस है कि ये तेज़ी बरकरार रह सकती है। हालांकि आप देख सकते हैं कंपनी टॉप लेवल पे है, तो अच्छा खासा कंपनी ने नंबर तो दिखाए, तो क्या बाजार को कल इनके नंबर अच्छे लगेंगे वो हम लोग को यहाँ पे देखना है, राइट। सो अभी हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर एंड वो है हिंद पेट्रो या फिर हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन या फिर H P C L. So H P C L के नंबर तो शानदार है, बट आपको पता है यहाँ पे जो सरकारी कंपनीज रहती है उनमें तेज़ी हम लोग को एज सच देखने को मिलती नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के चलते इतना ज़्यादा रिटर्न्स मिलते नहीं है, बहुत ही स्लो वाले स्टॉक से एक ही साइड वेस्ट चलते रहते, कभी तेज़ी पकड़ लेते, उतने तेज़ी से नीचे भी आते हैं। सो इन्वेस्टमेंट के लिए मुझे स्टॉक्स ऐसे पसंद नहीं आते, बट एक बात तो सच है कि इनके रिजल्ट कमाल के आ चुके हैं। सो हम कह सकते हैं कि कल के दिन यहाँ पे शायद से अच्छा रिवॉर्ड यहाँ पे इनके शेयर होल्डर को मिल सकता है, थोड़ा बहुत जंप यहाँ पे आ सकता है, राइट। तो इसके हिसाब से आप लोगों ने हिंद पेट्रो के ऊपर ज़रूर यहाँ पे फोकस रखना चाहिए। सो ये पांच स्टॉक हो गए, if I am not wrong पांच स्टॉक्स की यहाँ पे हम लोगों ने बात कर ली है। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर एंड वो है M K global financial services limited. M K global नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। कैसे रहे ये सत्तर रुपये के स्टॉक के नंबर? यस, इस कंपनी के भी नंबर अच्छे रहे एंड कल के दिन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे पॉजिटिविटी के चांसेस होने चाहिए, राइट। इंट्राडे करने जाओगे फंस सकते हो, मैं वापस यहाँ पे कह रहा हूँ, क्योंकि ट्रेडिंग कैसा होता है इंट्राडे में कभी कभी आपके एनालिसिस का रिस्पेक्ट बहुत कम होता है। लॉन्ग टर्म में आपके एनालिसिस का जो रिस्पेक्ट होता है वो ज़्यादा होता है। आप लोगों ने देखा है कि बहुत सारे स्टॉक अच्छे नंबर के बावजूद गिरते हैं एंड बाद में तेज़ी आके ऊपर चले जाते हैं। आरती इंडस्ट्री भी आप लोगों ने देखा होगा आज अच्छी खासी जंप आ चुकी है। हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे वो कंटिन्यू रहे।
सो ये चीज़ें आप लोगों ने नोट करके रखनी चाहिए। सो एम के ग्लोबल तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे तो मतलब कोई सेंस बनता ही नहीं है इन्वेस्टमेंट का, कोई लॉजिक ही नहीं है, कैसे भी आड़ा मेड़ा ये स्टॉक चल रहा है, आप खुद देख सकते हो, कोई यहाँ पे लिंक नहीं है। तो ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करना है, बट येस कंपनी के नंबर अच्छे तो कल इसके ऊपर आप लोग नज़र यहाँ पे रख सकते हो, मतलब ये कल के दिन के लिए अच्छे परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं टेम्पररी बेस के ऊपर। ये सारी बातें मैं आपको बता रहा हूँ। देन अभी हम लोग आ जाते हैं कुछ ऐसे स्टॉक जहाँ पे गिरावट के चांसेस हो सकते हैं, राइट। गिरावट के चांसेस मतलब दोस्तों मैं लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ, कल नहीं गिरेगा, ये आपको पता है ऑपरेटर कुछ भी कर सकते हैं, मतलब लगातार तेज़ी लेके आ सकते हैं एंड बाद में ज़बरदस्त शेयर को क्रैश करते हैं। ऐसे बहुत बार हो चुका है, मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा भी, बहुत बार होता है ऐसा। सो, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, ये जो स्टॉक अभी आप लोगों के सामने देखने को मिल रहा है Mangalam drugs and organics limited, दूर रही है इस स्टॉक से, ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं नज़र आ रहा है। डेढ़ सौ रुपये का स्टॉक है, दो परसेंट ऑलरेडी यहाँ पे डाउन है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख लेते हैं, बहुत ही खतरनाक स्टॉक है। ये देखिए कैसे ये इतना ज़बरदस्त जंप कैसे हो सकता है, राइट। कोई कॉर्पोरेट एक्शन है कि नहीं वो चेक करना चाहिए, वरना ये ऐसे ऑपरेटर वाले स्टॉक लगते हैं। ये देखिए डाउन देन अप, बहुत ज़बरदस्त, मतलब इसमें मतलब जो बोलते हैं ना लॉस किसका होगा ये इस गिरावट में, ऑब्वियसली रिटेल इन्वेस्टर का होगा। सो इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, ये स्टॉक कभी भी जोरदार डंप किया जा सकता है। यहाँ पे फिलहाल डेढ़ सौ पे देखने को मिल रहा है, कभी भी हंड्रेड के आसपास भी यहाँ पे आ सकता है। अलर्ट रहिए, बस इतना ही मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा। आपके पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक रहेंगे नहीं, मैं आपके नज़रों के सामने भी ऐसे स्टॉक लेके नहीं आता हूँ, बट इतना ही कहना चाहूँगा कि स्टडी करने के लिए ज़रूर इसको रडार के ऊपर रखना, आज नहीं तो कल ये नेगेटिविटी मतलब हम लोगों को नीचे जाते हुए देखने को भी मिल सकता है। देन और भी कुछ स्टॉक है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, सिर्फ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर ये वाला स्टॉक आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा, जो कि कितने का है वन वन सिक्स। एंड आज के दिन तो लगभग हम लोगों को ये कितने पे देखने को मिल रहा था, सेवन परसेंट। क्या आज के दिन का ये परफॉर्मेंस है, थोड़ा डाउट आ रहा है मुझे, बट इतना ही कहना चाहूँगा कि इस कंपनी की अगर मैं बात करूँ, राइट, बिल्कुल भी अच्छे नंबर्स यहाँ पे नहीं दिखाया। आई होप मैं शायद से पुराना डेटा यहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि कुछ तो इश्यूज इस कंपनी में हम लोग को देखने को मिले हैं। सो कंपनी के नंबर्स भी सामने आ चुके हैं, बहुत बहुत ख़राब नंबर जितना आप बोल सकते हो, तो दूर रहिए इस कंपनी से। शायद से कंपनी ट्रेड भी कर रही है कि नहीं वो भी डाउटफुल है। देन और भी कुछ ऐसे पेनी स्टॉक्स है, बहुत ही ख़राब नंबर्स यहाँ पे दिखा चुके हैं। ये भी अमरदीप इंडस्ट्रीज लिमिटेड, कोई यहाँ पे चार्ट पैटर्न भी अवेलेबल नहीं, डेढ़ रुपये का स्टॉक है, बिल्कुल आना भी मत, मतलब यहाँ पे पैसा लगाना भी नहीं है, राइट। बहुत ही खराब नंबर है, ऑब्वियसली ख़राब रहेंगे ना, इसलिए तो एक रुपये पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट स्टॉक देखिए कैसे बीच में चल रहा था, यहाँ पे ऐसे इतना ही चार्ट पैटर्न है इस कंपनी का, राइट। तो बहुत ही ज़्यादा डाउटफुल ऐसे स्टॉक्स है, थोड़ा सा संभल कर रहना है, बस इतना ही मैं आप लोगों को कह सकता हूँ। सो जितने भी स्टॉक्स थे, कौन से भाग सकते, कौन से गिर सकते, मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिए। जो गिरने वाले थे उसमें से एक ही था, बाकी के दोनों स्टॉक्स तो मतलब ना के बराबर है, हम लोग ऐसा कह सकते हैं। सो अगेन कहना चाहूँगा, कोई ट्रेडिंग करने की कोशिश मत करना, यहाँ पे हमेशा लर्निंग के ऊपर यहाँ पे फोकस रखना, इवन दो हम लोग इन्वेस्टर है, ये चीज़ें हम लोगों ने डीपली स्टडी करनी चाहिए। सो आया आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।